हेलो प्रेंड वेलकम टू मैं चैनल कैसे हैं दोस्तों आशा करती हूं अपसे बहुत अच्छे सुनगे और अपने अपने कामों में मस्त और ब्यस्त भी होंगे तो दोस्तों देखिए यह चंपा यानि नाग चंपा देखिए कितना खुबसूरत यह फ्लावरिंग लिया तो देखिए अब आद ये मेरा पिछले साल का ये प्लांट है और इसमें देखिए कितना खुबसूरती सी ये पिछले बार नॉंबर था किसमें फ्लावरिंग जब मैंने ये پहली बार लाई थी इसकी प्लांट चोटा सा हाही प्लांट था यहां से मैंने कतिंग है देशतो तो आर्टीन ब्रांच में देखें तो इस तरि घंद से लंबा जा प्लांट होते और यहां से देखिए टुटने के बाद इसमें सिल गिर है तो यह प्लांट बहुत ही खुबसूरत लगता है दोस्तों और जब फूल खिलते हैं तो गजब का इसमें खुबसूरती आती है देखिए कितनी कल्या बनी हुई है और यह पूरे गुच्छे में खिला हुआ था सो तो इसमें फ्लावर हो और थे थे इस सब्सक्रीया बहुत है जल गया। लिख्वि दखेों के पूरा जाता है और यह फ़्लावर रिखने में लगता है। और इसकी जो पतिया होती है देखे दोस्तों इसकी सेफ बिल्कुल नाग जैसी होती है देखे नाग का जो फन होता है उसके जैसा होता है तो इसलिए इसको साइद नाग चंपा करते हैं और इसका सेफ जो होता है वो भी बहुत खुबसूरत है अगर इसकी फ्लावरिंग नही तो जो इसकी प्लावरिंग करने पत्यों का सेफ है वह देखे कितना खुबसूरत है तो जब किवार पतिया रहती है तभी तभी यह बहुत खुबसूरत लगती हैं, तो यह खुबसूरत बहुत लगती है, इसमें दोस्तों खुश्बु नहीं आती है, जैसे यह मेरा चमपा का प्लांट है सोरी ये चमपा फूल मेरीयक प्लांट है और देखें कितना बठा सा हो गया था पिछले जब आंधी आई थी तो उसमें ये प्लांट मेरा गिर गया था और मैंने किसी तरह इसको खड़ा किया था इस प्लांट को और इसमें भी देखुल खिल रहे थे अभी बड़्स बन रहे हैं में खता हुए हए EC बड़्स बन रहे हैं व्याइं चेमपा है एक दूरि खुकल रहे हैं तो मतरका नागचंपा प्रत्रार हॉ tiro कि इसमें निकल रहा है यह देखिए यह दिख रहा है न टिप यही निकल रहा है तो इसमें से फ्लारिण होती देख width यह पिछले साह ल Ub Valentine hobby मैंने लाए था तो फिछले बार मैंने लाइ cities यह नहीं हुला था और इस सब्सक्राइब होना तो यह बही कि यह रेट कलर का है तो देखिए कौन सा कलर निकलता है हलाकि पतिया देखने से लग रहा है कि रेट कलर का है क्योंकि इसकी पतिया रेट पर है और यह चमपा का जो पतिया है वह ग्रीन पर है क्योंकि इसकी जो ब्रांच होती है दोस्तों इसमें इसकी पानी रहती है तो इसको पानी बहुत कम ही चाहिए और इसकी कटिंग बहुत असानी से लग जाती है तो मैं इसकी कटिंग भी लगाई हूं चलिए मैं आपको दिखाती हूं दोस्तों इसकी कटिंग मैं लगाई हूं अभी देखिए बारिस हो रहा है तो बारिस के समय में इसको इधर छाया में रखी थी नेट के नीचे तो देखिए इसमें मैंने ये कटिंग लगाई है और कटिंग मेरे की इतने अच्छी से ग्रो हो गई है और इसमें ब्रांच निकल रहा है, देखिए, तो ये कटिंग मैंने जब लगाई थी, तो इसकी कटिंग ये सेर की थी, मैंने कैसे कटिंग लगाया था, और एक कटिंग यहां भी लगाया है, तो ये भी ग्रू हो गया है, दो कटिंग मैंने लगाया था, दोन मेरा कटिंग ग आगल नहquentlyं दंटक हैं कि और महींने में दो बार मैं इसमें खाद डलती हैं जैसे झार ठीचिचेंद ह Christianity तो इसे 15 दिन में खाद जरू डालें कोई भी liquid fertilizer हो या organic fertilizer हो या फिर गुबर की खाद कोई भी fertilizer आप इसमें 15 दिन पर एक बार जरू डाल दीजिए तो ये आपको सितमबर अक्टूबर तक पूरा महीने फूल खिलते रहेगा और अक्टूबर में आप चाहे तो इसकी cutting कर सकते हैं या फिर फरवरी में cutting कर सकते हैं तो ये प्लांट देखिए कितना खुल सुरत लगता है ना और इसकी मिटी दोस्तों ये हाड़ी प्लांट है और हाड़ी प्लांट होने से इसकी मिटी भी थोरी हाड़ बनानी परती है क्योंकि मिटी का मतलब है जैसे 50% इसमें गाडें क्योंकि अक्तर मैं कोको फिट डालती हूं हर प्लांट बनाने प्लांट को ग्रोव करने के लिए पॉट्स को तो इसमें मैं नहीं डाली हूं क्योंकि हाड़ी प्लांट है तो हाड़ी प्लांट के लिए मैं इसको ज्यादा नहीं समझती हूं कि हाँ इसमें फटी है इसको भ दोस्तों कैसा लगा हम वीडियो अगर मेरा वीडियो पसंद आ है तो प्लीज अपनी राए कमेंट बक्स में दीजिए गा और मेरे चैनल पर जो नहीं हो प्लीज प्लीज सस्क्राइब भी कर दिजेगा बेल आइकन की घंटी प्रेस कर दिजेगा दोस्तों ताकि जब भी कोई वीडियो अप्लोड करूं तो उसकी नोटफिकेशन सबसे पहले मिल सक्या और कॉमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों तो म